मुझे तो यह पहला आयोग लगता है पूरे देश में बीपीएससी पहला आयोग है जो छात्रों अभ्यर्थियों को धमकी दे रही है कि बीपीएससी की तरफ से कहा गया कि हम कानूनी डंडा चलाएंगे, कानूनी कार्रवाई करेंगे। आप एक बात बताइए कि सीटेट फेल वाले को एसटीटी की डिग्री नहीं है, कई अभ्यर्थियों के पास फर्जी प्रमाण पत्र है, क्या उसके लिए कानूनी कार्रवाई किस प्रकार से हुई है? मैं सीधे सीधे कहना चाहता हूँ कि अभ्यर्थियों को डरने की जरूरत नहीं। अगर कानूनी कार्रवाई आप करना चाहते हैं तो कानूनी कार्रवाई कीजिएगा, तो उसके लिए फिर अलग से एक आंदोलन की रूपरेखा तैयार होगी। अब एक तैयारी है कि अगर एक जोरदार आंदोलन होगा, अभी काफ़ी परीक्षाएं चल रही है, लेकिन इतना जरूर है कि 18-19 तारीख के दिन एक तय है समय होगा, पहले से हम बताएंगे।
नमस्कार, मैं हूं अनुकूल तिवारी और आप live cities देख रहे। देखिए, आप सभी जान रहे हैं कि आयोग की तरफ से नोटिस जारी कर दिया गया है। अब जितने भी शिक्षक अभ्यर्थी हैं वो परेशान हो गए और एक तरफ बीएड शिक्षक जो हैं वो भी माथा पीट रहे हैं कि अब होगा क्या। हमारे साथ छात्र नेता सौरभ मौजूद हैं। ये बताइए कि एक तरफ बीएड शिक्षक परेशान है और एक तरफ शिक्षक अभ्यर्थी परेशान हो गए हैं, क्योंकि आप भी जान रहे हैं कि बीपीएससी आयोग ने नोटिस जारी कर दी है।
निश्चित रूप से आपको अब live cities को बहुत बहुत शुक्रिया कि मुझे मौका दिया, और खासकर शिक्षक अभ्यर्थियों के खास बहुत सारे मुद्दे हैं। आपने सवाल किया कि जो नोटिस जारी किया गया है, अरे भाई कोई भी आयोग अगर आवेदन आमंत्रित कराता है तो कई परेशानियां अभ्यर्थियों को आती है। आवेदन के माध्यम से और नियुक्ति प्रक्रिया तक कई चीज़ों का सामना उनको करना पड़ता है। तो ये आयोग का काम है कि जिन जिन अभ्यर्थियों का आपने आवेदन लिया है सबका वन टू वन समस्या का समाधान करे। लेकिन ये समस्याओं का समाधान करने के बजाय ये आयोग पर ही चेतावनी देने लगे। मुझे तो यह पहला आयोग लगता है पूरे देश में बीपीएससी पहला आयोग है जो छात्रों अभ्यर्थियों को धमकी दे रही है कि 30 दिसंबर तक आपने लगभग 480 लोगों को, जितने लोगों ने आवेदन किया, तो हो सकता है किसी का कट ऑफ, तो कई अभ्यर्थी मुझे फोन करके बता रहे हैं कि ओटीपी मेरा प्रॉब्लम हो गया, हमने एप्लीकेशन डाला तो सबमिट हुआ कि नहीं हुआ।
लेकिन ये भी लिखा गया है नोटिस में, आपको ध्यान में होगा कि हमने बहुत बार ही बताया शिक्षक अभ्यर्थियों को कि आप क्लियर करिए, आप क्लियर करिए, लेकिन अभ्यर्थियों ने क्लियर नहीं किया, इसलिए नोटिस जारी हो गया।
देखिए, निश्चित रूप से जो चीज़ें समस्याएं हैं उसके लिए फिर अल्टीमेटम दिया गया है तीस तारीख में, तो किसी भी अभ्यर्थी को घबराने की जरूरत नहीं है। हाँ, रही बात कि बीपीएससी की तरफ से कहा गया कि हम कानूनी डंडा चलाएंगे, कानूनी कार्रवाई करेंगे, तो ठीक है आपके लिए, लेकिन इतना जरूर है कि तीस तक में अभी समय है। सारे अभ्यर्थियों से आग्रह है कि आपकी जो समस्या है कट ऑफ को लेकर या जो ग्रीवांसेस आपने डाले हैं एफिडेविट के माध्यम से, शपथ पत्र के माध्यम से, उसको आप एक बार देख लें और दोबारा मेल के माध्यम से बीपीएससी को सूचित कर दें।
कानूनी डंडा चलेगा, कानूनी कार्रवाई होगी, इसका मतलब क्या, किस पर कानूनी कार्रवाई होगी?
कानूनी कार्रवाई होगी उन अभ्यर्थियों पर जिन्होंने शपथ पत्र दायर किया और वो तथ्यहीन आरोप है, जैसा कि बीपीएससी कह रही है। कोई व्यक्ति के लिए अगर गलत होता है तो तथ्यहीन आरोप अगर वो लगाता है तो कानूनी कार्रवाई के लिए बीपीएससी स्वतंत्र है। लेकिन आप एक बात बताइए कि सीटेट फेल वाले को एसटीटी की डिग्री नहीं है, कई अभ्यर्थियों के पास फर्जी प्रमाण पत्र है, क्या उसके लिए कानूनी कार्रवाई किस प्रकार से हुई है?
अभी भी बहुत ज़्यादा कार्रवाई नहीं हुई है।
जी।
जिला स्तर पर कई लोगों को नियुक्ति प्रमाण पत्र दिया गया, क्या जिला शिक्षा पदाधिकारी पर कार्रवाई हुई क्या? कई लोगों को, अब एक लोगों की गिरफ्तारी हुई है, एक डीईओ की, क्या इसी एवज में पैसा लेकर आपने नियुक्ति प्रमाण पत्र दिया?
जी।
मैं सीधे सीधे कहना चाहता हूं कि अभ्यर्थियों को डरने की जरूरत नहीं। अगर कानूनी कार्रवाई आप करना चाहते हैं तो कानूनी कार्रवाई कीजिएगा, तो उसके लिए फिर अलग से एक आंदोलन की रूपरेखा तैयार होगी। तो सीधे सीधे आप कहिए कि जो समय है उसके लिए जो समय दिया गया उसमें सारे अभ्यर्थी निश्चित रूप से अपने जो ग्रीवांसेस हैं बीपीएससी के सेक्रेटरी के नाम से मेल करेंगे और घबराने की किसी भी अभ्यर्थी को जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है।
रोल नंबर जारी कर दिया गया है, बहुत सारे जितने भी लोग हैं, आप भी उठे होंगे तो देखे होंगे और आप भी हिल गए होंगे कि बाप रे बाप अब ये क्या नया है।
हाँ, ये तो ये तो मुझे मुझे लगता है कि इतना ज़्यादा है कि लोग अभ्यर्थी परेशान है कि मुझे नौकरी मिल जाए। आ एक तरफ अब ये डर इस बात का है कि कहीं जेल ना जाना पड़ जाए, क्योंकि बीपीएससी तो बता ही रही है। अब बताइए, वीडियो से न्यूज क्लिप काट के और उसको अपलोड किया जा रहा है कि इसी इस नाम, रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, तो सीधे सीधे बात है कि बीपीएससी द्वारा जो किया जा रहा है कहीं भी शिक्षक अभ्यर्थियों के हित में नहीं है और शिक्षा व्यवस्था खराब है, तो उसके लिए शिक्षक अभ्यर्थियों का योगदान किस प्रकार से होगा? अगर आप उसको इस प्रकार से वंचित करेंगे, डरा कर धमका कर, तो किस प्रकार से व्यवस्था बदलेगी?
मतलब कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट एक तरह से मांग रहे थे और अब एक तरह से एक डर हो गया कि बाप रे बाप अब तो मेरे पर नोटिस आ जाएगा।
सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर बिहार के एक प्रमुख अखबार ने काफ़ी सुर्खी से निकाला कि पूरक परिणाम के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए थे, जबकि ऐसा बीपीएससी खुद खंडन करे कि बीपीएससी की तरफ से कोई भी आवेदन सप्लीमेंट्री के लिए नहीं मांगा गया था। मात्र बिरानवे हजार लोगों ने ज्वाइन किया, अट्ठाईस हजार पद रिक्त है, इसके लिए कहाँ आवेदन मांगा गया था?
बहुत लोग आपको देख रहे हैं, आप पर भरोसा कैसे करें?
देखिए, अब रही बात कि हमने लगातार धरना प्रदर्शन किया, हमने सप्लीमेंट्री रिजल्ट को मांग मांग को लेकर लगातार हमारे साथियों द्वारा लगातार आवाज़ उठाया जा रहा था। और जो सैंतालीस सौ के जो रिक्त पद भेजे गए थे बीपीएससी शिक्षा विभाग द्वारा, मात्र सत्ताईस सौ रिजल्ट है। तो ये खाना पूर्ति नहीं है तो इसको क्या कह सकते हैं? और बीपीएससी किस किन बातों पर भरोसा करे? ड्रॉप आउट को बाहर करेंगे, मल्टीपल वाले को बाहर करेंगे, कई वाले फिर फर्जी वाले हैं उनको बाहर करेंगे। तो सारी चीज़ों पर तमाम जगह पर अगर कहा जाए तो वन टू फाइव से लेकर इलेवन ट्वेल्थ तक, यानी प्राथमिक से लेकर उच्चतर माध्यमिक तक सब जगह से पद रिक्त है। तो पद रिक्त है तो चेयरमैन सर से आग्रह है आपके चैनल के माध्यम से, क्योंकि आपके चैनल पर उनको पूरा भरोसा है कि आप जो है अभ्यर्थियों की मांग, मांग बिल्कुल जायज है और शिक्षा विभाग और बीपीएससी इन दोनों मामले को लेकर, सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर और जो कार्रवाई की बात है सब पर लिपापोती का प्रयास कर रही है। तो छात्र अभ्यर्थी और हम लोग अब एक तैयारी है कि अगर एक जोरदार आंदोलन होगा, अभी काफ़ी परीक्षाएं चल रही है, लेकिन इतना जरूर है कि अठारह उन्नीस तारीख के दिन एक तय है समय होगा, पहले से हम बताएंगे।
बिल्कुल।
और सारे अभ्यर्थी नाराज हैं कि एक तरफ आप नौकरी नहीं दे रहे हैं, सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर सीटों को बचा भी रहे हैं, और एक तरफ आप कह रहे हैं कि अगर आप, आप जवाब नहीं दिए तो आपको हम जेल भेज देंगे।
एक तरफ नोटिस भेज दी है।
जी, कानूनी कार्रवाई का मतलब जेल ही होता है। हो सके परीक्षा में बैठने के लिए बाधित किया जाए, अगली परीक्षा में वो नहीं बैठ पाए, तो सीधे सीधे है कि नौकरी नहीं मिल रहा है और छात्र अभ्यर्थी मानसिक रूप से प्रताड़ित हो रहे हैं, वो क्या करें नहीं करें। कई अभ्यर्थी
एक वीडियो live cities पे वायरल हो रही है, आपको भी मालूम होगा कि एक बीएड शिक्षक रोते रोते शिक्षा विभाग से रोते रोते निकला और बहुत परेशान था। तो बीएड शिक्षकों के बारे में आपका क्या कहना है?
देखिए <clears throat> निश्चित रूप से देखिए सही बात है कि बीएड वाले के लिए लगभग बाईस हज़ार बाईस हज़ार लोगों की बात नहीं है, एक एक परिवार से दस लोग, आठ लोग, दस लोग नौकरी पर जुड़े होते हैं।
क्योंकि बड़ा मामला है।
और जो व्यक्ति साल दो साल से नौकरी आए, नौकरी कर ले और उसको एकाएक नोटिस थमा दिया जाए कि आप बाहर हो जाइए, ये मुझे लगता है कि माननीय उच्च न्यायालय द्वारा जो फैसला लिया गया है इसके इसके खिलाफ हम सारे फैसलों का सम्मान करते हैं, क्योंकि कोई व्यक्ति आयोग, संस्थान, संगठन या कोई भी कानून के ऊपर नहीं है।
जी।
माननीय उच्च न्यायालय के फैसले का सम्मान करने के लिए ही एक बड़ी संस्था बनी है, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो चाहे हाई कोर्ट हो।
जी।
लेकिन इतना जरूर है कि बिहार सरकार को एक रिव्यू पिटीशन फाइल करना चाहिए, क्योंकि जो फैसले आए हैं बीएड के सुप्रीम कोर्ट के मामले के बाद और राज्य जो फैसले ले रही है उसके पहले ये फैसला आया है।
अच्छा, नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव सरकार में जितने भी लोग हैं वो आवाज़ क्यों नहीं उठा रहे हैं? क्योंकि शिक्षक अभ्यर्थी भी परेशान हैं और बीएड शिक्षकों से भी हमारी मुलाकात हुई तो वो भी परेशान है कि सरकार ध्यान नहीं दे रही। क्या सरकार सही में ध्यान नहीं दे रही?
देखिए, हाँ, ये बात सही है कि जब वन टू फाइव का मामला बीएड वाले को बाहर करने का आया था सुप्रीम कोर्ट का, ग्यारह अगस्त को फैसला आया था और ग्यारह अगस्त के बाद हम लोगों ने कहा था कि रिव्यू पिटीशन बिहार सरकार की तरफ से फाइल होना चाहिए। तो जब ये बिहार सरकार सुप्रीम कोर्ट गई तो वहाँ का इनका दलील था कि वन टू फाइव की जो सीटें हैं वो बीएड वाले के लिए नहीं, डीएल वाले से हम भर लिए हैं। कहने का मतलब कि इनका दोहरा चाल चरित्र है। एक तरफ आप कहते हैं कि अभ्यर्थी को खुश करने के लिए आप जाते हैं कोर्ट और कोर्ट में जाकर अपनी दलील को बदल देते हैं,
मतलब कि दिखाते हैं कि हम कोर्ट जा रहे हैं आप लोग के फेवर में और वहाँ जाके पलट जाते हैं।
हाँ, पलट जाते हैं। तो लेकिन इतना जरूर है कि बाईस हज़ार जो अभ्यर्थियों को बाहर किया गया, शिक्षक अभ्यर्थियों को, बीएड वाले को, उस सब के लिए बातें हो रही है।
बीएड शिक्षकों को, हाँ,
कई लोग हैं, चाहे सीपीआई के नेता हुए, चाहे तमाम लोग जो शिक्षक अभ्यर्थियों के वाकई में हित की बात सोचते हैं, तो बिहार सरकार निश्चित रूप से इनके लिए कोई अलग से कदम जरूर उठाएगी। लेकिन इतना जरूर है कि उनको नौकरी को बचाने का प्रयास किया जाएगा।
उनकी उनका नौकरी चला तो नहीं जाएगा, क्योंकि रो रहे थे, अपनी धर्म पत्नी के साथ मौजूद थे, कल हमारी मुलाकात हुई, बहुत परेशान थे।
नहीं, पर देखिए, परेशानी की बात बिल्कुल है कि कोई व्यक्ति बरसों तक इंतजार करता है एक नौकरी के लिए और जब नौकरी करता है और एक, एक नोटिस के तहत उसको हटा दिया जाएगा, तो एक अलग से माननीय उच्च न्यायालय को भी सोचना चाहिए और बिहार सरकार को तो तुरंत सोचना चाहिए, तुरंत कार्रवाई करनी चाहिए कि इनके लिए क्या। लेकिन अभी फिर पता चल रहा है कि कई जिला से भी खबरें आ रही है कि उनके लिए अलग से पता किया जा रहा है कि मेरे जिला में कितने बीएड वाले हैं जो, हाँ वहाँ बताइए।
हम्म, भेजा जा रहा है वहां भी नोटिस कि बताइए।
तो बताइए कहने का मतलब ये हो गया कि
डर जा रहे हैं शिक्षक जो हैं, वो डर जा रहे हैं कि बाप रे क्यों पूछा जा रहा है।
अब जिला से जो चिट्ठी निकलेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि शिक्षक अभ्यर्थियों के बीच बीच में ये बातें आएंगे। लेकिन इतना जरूर है कि जो चीज़ें बिहार सरकार के संज्ञान में आई है और निश्चित रूप से माननीय मुख्यमंत्री ये सब चीज़ों को देख रहे हैं, बाईस हज़ार बीएड शिक्षकधारी जो नौकरी कर रहे हैं उनके लिए बिहार सरकार रिव्यू पिटीशन फाइल करेगी और निश्चित रूप से उनके लिए एक अलग रास्ता, काफ़ी सीटें खाली है तो कहीं ना कहीं उनको नौकरी देने का प्रावधान हटाया नहीं जाएगा। मुझे लगता है इसके लिए कोई ना कोई उपाय जरूर बिहार सरकार करेगी।
चलिए देखिए, हमारे साथ छात्र नेता सौरभ मौजूद थे, शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए आवाज़ उठाए। आप भी जान रहे हैं कि बीपीएससी आयोग के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया है और नोटिस में बताया जा रहा है कि आप जल्दी बताएं नहीं तो कार्रवाई की जाएगी, कानूनी डंडा चलेगा, ऐसा सौरभ का कहना है। और देखिए, बीएड शिक्षकों को लेकर भी बहुत बड़ा चीज़ कह दें कि नौकरी जाने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि कुछ ना कुछ रास्ता निकाला जाएगा। तो देखिए, अब देखना होगा कि बीएड शिक्षकों का क्या होगा और शिक्षक अभ्यर्थियों का क्या होगा। तो बस live cities के साथ बने हुए चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। धन्यवाद।